फ्रेंड्स, इस वीडियो में बिना इनकम प्रूफ के kissht app se Loan लेने का कंप्लीट तरीका बताया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे पचास हज़ार का Loan मिला है kissht app से बिना किसी income proof के। और आपके पास अगर आधार कार्ड और पैन कार्ड है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके वेबसाइट पर भी आपको लिखा मिल जाएगा ओनली आधार कार्ड रिक्वायर्ड, ठीक है। और 100% डिजिटल प्रोसेस होगा। पाँच मिनट में हमें पता चल जाएगा कि हमें Loan मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो चलिए आपको स्टेप बाय स्टेप Loan लेने का पूरा प्रोसेस दिखाता हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का लिंक है। जब आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो सीधा आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट कर देगा। यहाँ पर आपको अपना नाम और मोबाइल नंबर डाल के कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे पता चल जाएगा कि आप एलिजिबल है कि नहीं है, तभी अप्लाई का प्रोसेस स्टार्ट होगा। इससे ये होता है कि आपका सिबिल स्कोर खराब होने से बच जाता है, क्योंकि अगर बार-बार आपका Loan या क्रेडिट कार्ड एप्लीकेशन रिजेक्ट होता है तो आपका सिबिल पे इफेक्ट पड़ता है। एलिजिबल हैं तो अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे, आपको सीधा प्ले स्टोर में रिडायरेक्ट कर देगा। वहां से ये ऐप आपको इंस्टॉल कर लेना है। ओपन करेंगे तो इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालकर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर kissht की ओर से एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है, फिर कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अगर आपके मोबाइल में ही वो नंबर लगा हुआ है तो ऑटोमेटिक वो ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और ईमेल आईडी डाल देंगे। उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे। और जो ईमेल आईडी डालेंगे उस ईमेल आईडी मैसेज जाएगा kissht की ओर से, वहां से भी आपको इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं साइड में वेरीफाई कर लेना है ईमेल को। अब आपसे कुछ परमिशन मांगा जाएगा, वो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका डाटा यहाँ पर 100% सिक्योर होता है के साथ, और ये कभी भी मिसयूज आपके पर्सनल डाटा का नहीं करते हैं। तो यहाँ पर रीड एंड एक्सेप्ट पर क्लिक कर देंगे और परमिशन अलाउ कर देंगे। उसके बाद इस तरीके से ये पेज आ जाता है Loan apply का। यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर 2 लाख तक का मैक्सिमम Loan मिल सकता है, जिसमें आपको ईएमआई यानी जिसे repayment की जो अवधि मिलेगी आपको वो 24 महीने तक का मिलेगा। लोएस्ट इंटरेस्ट रेट स्टार्टिंग आपको 18% से स्टार्ट हो। तो Loan लेने के लिए अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से आ जाता है। यहाँ पे लेट्स स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर डालकर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। पैन कार्ड के बाद आपका यहाँ पर नाम दिख जाएगा। नीचे में चेकबॉक्स में टिक लगा रहने दे, फिर प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपकी वैवाहिक स्थिति क्या है, मैरिड है अनमैरिड है, वो सिलेक्ट कर ले। आपके फादर का क्या नाम है, जो आपके पैन कार्ड पे लिखा हो फादर का नाम, वही स्पेलिंग के साथ यहाँ पर डाले। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। अब आपसे आपका करंट एड्रेस पूछा जाएगा कि आप अभी कहाँ रहते हैं, तो वहाँ पे एड्रेस आपको यहाँ पे डाल देना है, लैंडमार्क यहाँ पर डाल के। उसके बाद करंट एड्रेस को ही कम्युनिकेशन एड्रेस के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो चेक बॉक्स में टिक लगा रहने दे, नहीं तो टिक हटा भी सकते हैं। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप क्या है, आप कोई जॉब करते हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड है, कोई बिजनेस है आपका या फ्रीलांसर है, जो भी है यहाँ पर सिलेक्ट कर ले। मैंने यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट किया है। अब हमसे यहाँ काम का नेचर पूछ रहा है कि आप किस तरीके का काम करते हैं और आपका मंथली इनकम क्या है, यहाँ पर डाल देंगे कि आपके फैमिली का इनकम 3 लाख से ज़्यादा होना चाहिए। यहाँ पे चेक बॉक्स में टिक लगा हुआ है कि आप कंफर्म कर रहे हैं कि हमारा जो घर का इनकम है वो तीन लाख से ज़्यादा है। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हमारा आधार डिजी लॉकर के थ्रू फेच किया जाएगा। तो यहाँ पर आधार से लिंक्ड मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए ओटीपी के लिए। यहाँ पर अपना आधार नंबर डाल देंगे। ये आपको ये कैप्चा दिख रहा है, वो यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब आधार की ओर से आपके पास ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पर डाल देंगे, फिर कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब आपका डिजी लॉकर का सिक्स डिजिट का जो सिक्योरिटी पिन होगा वो यहाँ पर डालना है। अगर आपने अभी तक डिजी लॉकर पर अकाउंट नहीं बनाया है तो इजीली आप जाके वहाँ पर डिजी लॉकर का अकाउंट बना सकते हैं, अपने आधार को वहाँ पर लिंक कर सकते हैं। बहुत आसान है। कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए हमारा डिजी लॉकर के थ्रू फेच किया जा रहा है। आपको अपना एक फोटो क्लिक कर लेना है। इस फोटो का ठीक ना है तो रिटेक पर क्लिक करके दोबारा फोटो ले सकते हैं। फिर अगर फोटो सही आ जाए फिर यूज दिस फोटो पर क्लिक करके यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा आधार और सेल्फी वेरीफाइड हो गया है। कंफर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे और हमारा अब एलिजिबिलिटी चेक किया जा रहा है। कोई भी income proof डालने की जरूरत नहीं हुई। देखते हैं कि हमें इंस्टेंट लाइन ऑफ क्रेडिट्स जो भी है पैसे अप्रूव्ड होते हैं या नहीं होते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें पचास हजार का क्रेडिट अप्रूव्ड हुआ है। प्रोसेसिंग फी जो हमें लग रहा है तेईस सौ साठ रुपये का लग रहा है और disbursal अमाउंट जो होगा हमारे अकाउंट में जो आएगा सैंतालीस हजार छह सौ चालीस रुपये आएगा। इंटरेस्ट रेट तीस परसेंट का लग रहा है और टोटल जो हमें यहाँ पर repayment करना होगा चौवन हजार चार सौ बेरासी रुपये करना होगा। मंथली ईएमआई हमारी नौ हजार सतहत्तर रुपये की होगी और टेन्योर हमें छह महीना में ये Loan चुकाना होगा। पैसा बैंक अकाउंट में लेने के लिए ऐड बैंक पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आईएफएससी कोड डालेंगे। यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट नंबर रिपीट करेंगे यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर को। फिर अपना बैंक अकाउंट में जो नाम है वहाँ पर वो नाम आपको डालना है। यहाँ पर सिलेक्ट अकाउंट सेविंग्स अकाउंट होगा तो सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट होगा तो करंट अकाउंट सिलेक्ट करेंगे। फिर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। देखिए हमारा bank H D F C bank है, यहाँ पर आ गया। यहाँ पर आ गया देखिए कि ग्रेट योर बैंक और सपोर्ट्स ऑटो डेबिट, तो हमारा ऑटो डेबिट यहाँ पर करना पड़ेगा। तो प्रोसीड पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। बैंक ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर ऑटो डेबिट आप दो तरीके से कर सकते हैं, एक नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं और दूसरा डेबिट कार्ड यानी एटीएम कार्ड के थ्रू कर सकते हैं। जो आपको आसान लगे वो अपना तरीका आप चुन सकते हैं। मुझे यहाँ पर डेबिट कार्ड का तरीका आसान लगता है, मैंने उस पर क्लिक कर दिया। यहाँ पर सारा इन्फॉर्मेशन आ जाएगा Loan से रिलेटेड। यहाँ पर डेबिट कार्ड सिलेक्ट रहेगा। थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ चेक बॉक्स में टिक लगाकर प्रोसीड पर क्लिक कर दें। इन्फॉर्मेशन रहेगा कि आप किससे Loan ले रहे हैं। यहाँ पे डेबिट कार्ड नंबर डाल देंगे, एटीएम कार्ड नंबर जिसे बोलते हैं। यहाँ पे आपको पिन डाल देना है, एटीएम पिन। कार्ड का एक्सपायरी क्या है वो डाल देना है। चेक बॉक्स में टिक लगाकर सबमिट पर क्लिक कर दें। अब आपके बैंक से जो नंबर लिंक होगा उस नंबर पे बैंक की ओर से सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा वेरीफाई करने के लिए। तो ओटीपी आपको यहाँ पर डालकर वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। देखिए हमने डालकर यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक कर दिया। अब देख सकते हैं ये सक्सेसफुल ई मैंडेट हो चुका है। यहाँ पर लिखा गया कि auto debit setup is successful. ये जब सक्सेसफुल हो जाएगा तो आप देख सकते हैं कि हमें कंग्रेचुलेसन किया जा रहा है कि your personal loan has been approved. यहाँ चेक बॉक्स में टिक लगा देंगे और एक्सेप्ट ऑफर पर क्लिक कर देंगे। बस अब देख सकते हैं कि hang on we are transferring the money, और बस इंस्टेंट उसी समय एक से दो मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट में पैसा भेज दिया जाता है। यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि your credit amount will be transferred within a few minutes, we will notify you once it's done. Home पे आप क्लिक कर देंगे, देख सकते हैं कि कांग्रेस आपका fifty thousand has been transferred to your bank account successfully. और हमारा जो अपकमिंग अब ईएमआई होगा वो दिखा रहा है कि ड्यू इन थर्टी वन डेज। यहाँ पे यहाँ रीपेमेंट का है, आप चाहे तो रीपेमेंट भी कर सकते हैं, चाहे तो फुल पेमेंट भी आप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो से अगर हेल्प मिला हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको Loan की ज़रूरत है तो आप kissht से अप्लाई कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।